लहसुन में बांग्लादेश का निर्यात खुल जाने के कारण अब छोटे माल की डिमांड बढ़ गई है। पूर्व में छोटे माल डिमांड कुछ प्रदेशों में ही बनी हुई थी, वही साउथ क्षेत्र में बॉक्स क्वालिटी की ही मांग बनी हुई है। सोमवार को स्थानीय कृषि उपज मंडी बारह में लहसुन की खुलते बाजार में करीब पाँच सौ रुपये की तेजी रही। शनिवार को बंद बाजार में ऊपर में बाईस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक लहसुन की नीलामी हुई थी। करीब एक सप्ताह से बांग्लादेश का निर्यात खुलने से मीडियम क्वालिटी के लहसुन के भावों में भी तेजी आई है। हालांकि सोमवार को छह हजार पाँच सौ रुपये से लेकर नौ हजार रुपये तक लाटरी तथा दस हजार से पंद्रह हजार रुपये प्रति क्विंटल तक मीडियम छर्री व लड्डू की नीलामी हुई। बारह कृषि उपज मंडी में रविवार तथा सोमवार को करीब इकतीस हजार कट्टे लहसुन की आवक होने तथा पूर्व का करीब पाँच हजार कट्टे बिक्री से शेष रहने के कारण सोमवार को एक शेड को छोड़कर सभी फुल हो गए। सोमवार को आठ से नौ हजार कट्टे लहसुन की ही नीलामी हो पाई। इसके चलते मंडी में आगामी नए लहसुन के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। कृषि उपज मंडी के सचिव मनोज मीना ने बताया कि मौसम खराब होने की जानकारी है। ऐसे में यदि अधिक माल मंडी में आ जाता है तो व्यवस्था प्रभावित हो जाएगी। इस स्थिति को देखते हुए सोमवार शाम से ही लहसुन की आगामी तिथि तक के लिए प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। Bureau report, Market Times TV.